Hello students, welcome back to physics class. Student, आज हम यहाँ पे बीएससी फर्स्ट ईयर का अपना नेक्स्ट टॉपिक करेंगे बच्चे थर्ड लेक्चर के अंदर। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने कर लिया था वहाँ पे आपका जो डायनेमिक्स है सिंगल पार्टिकल का वो स्टार्ट कर रखा था, राइट। उसके अंदर हमने वर्क डन तक कर लिया था। Work done in term of the kinetic energy find out किया था, राइट। सिंपल वर्क डन क्या है एक बार आपको वो भी बता देती हूँ, ताकि क्योंकि जब तक वर्क डन नहीं पता होएगा आप कैसे उसको फॉर्मूले को अप्लाई करोगे वहाँ पे, है ना। तो इसीलिए मैं अभी आपको सिंपल वर्क डन लिखवा देती हूँ, उसके बाद आप क्या करोगे वहाँ पे नेक्स्ट टर्म पे आपका work done in the kinetic energy कर सकते हो, ठीक है। तो एक बार देखो यहाँ पे वर्क डन क्या है, वर्क कैसे करोगे आप वहाँ पे वर्क वर्क ये टॉपिक आपका कौन सा चल रहा है, dynamic of single particle. Dynamic of single particle के अंदर मैंने वर्क बताना है अभी, ठीक है। उसके अंदर देखो कोई भी अगर वर्क किया जा रहा है, आपको पता है वर्क डन कैसे बोलते हो आप कि कितना फोर्स आपका, कितना आपको स्मॉल डिस्प्लेसमेंट करने के लिए लगाना पड़ रहा है, ठीक है, उसी को ही हम क्या बोलते हैं, वर्क डन बोलते हैं, राइट। तो अगर इसी को ही बोलते हैं तो आप वन पोजीशन से सेकंड पोजीशन अगर उस चीज़ को कर दोगे, ठीक है, जैसे सपोज आपके पास डी डब्ल्यू कोई वर्क डन किया हुआ है, आपको टोटल वर्क डन निकालना है, तो यहाँ से यहाँ तक में कितना किया गया आप जस्ट उसको इंटीग्रेट करके बता दो, तो वह उससे आप क्या बता सकते हो, वर्क बता सकते हो, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे ये कह दूँ कि कोई बॉडी है, ठीक है, इसको डिस्प्लेस करने के लिए सपोज मैंने एफ फोर्स जो है, एक्सटर्नल फोर्स जो है वो अप्लाई कर दिया और मैंने डिस्प्लेसमेंट जो करवाई है वो डी आर की डिस्प्लेसमेंट करवा दी। आप जैसे डी आर डी एस कोई भी अप्लाई कर सकते हो, तो हमारे पास जो वर्क डन रहेगा डी डब्ल्यू वो किसके इक्वल हो जाएगा, एफ डॉट डी आर के इक्वल हो जाएगा। सबको पता है ये चीज़ तो है ना। तो यही चीज़ क्या करनी है हमें वर्क के लिए लिखनी है। तो आप यहाँ पे लिख लीजिए, if an external force F vector acting on a particle। अब आपको पता है यहाँ पे मैंने एक्टिंग ऑन अ सिस्टम नहीं लिखा, मैंने पार्टिकल लिखा, क्योंकि मैं यहाँ पे एक पार्टिकल के बारे में डील कर रही हूँ, एक सिंगल पार्टिकल के साथ डील कर रही हूँ। तो जब सिंगल पार्टिकल लिखोगे तो वहाँ पे आप फोर्स सिंगल पार्टिकल के ऊपर लगा के आओगे, ठीक है। अगर आप सिस्टम ऑफ पार्टिकल बोल रहे हो, सिस्टम बोल रहे हो कोई आप, तो सिस्टम के लिए आप यहाँ पे फोर्स सिस्टम पे लगाओगे और सिस्टम का डिस्प्लेसमेंट देखोगे, राइट बेटा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, on a particle having a position vector r vector Displaces it through dr vector, then work done dw is dw is equal to f vector dot d, dr vector. ठीक है, समझ में आया? ऐसे ही तो हम करते थे, वर्क डन की डेफिनेशन हमने यही तो पढ़ी है। ठीक है, तो अगर मैं आपको ये कह दूं कि मैं एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन के ऊपर जा रही हूँ, सपोज एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के ऊपर जा रही हूँ, तो वहाँ पे मेरे को क्या करना पड़ेगा, इसी का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। तो so if the particle is moving from point 1 to 2 having position vector r1 vector and r2 vector, then dw कहाँ से इंटीग्रेट, 1 से लेके 2 तक, ठीक है, ये करेंगे इज इक्वल टू आपका इंटीग्रेशन 1 टू 2, यहाँ पे आपके पास कितना था F dot D R vector. ठीक है, तो जब तक इसकी वैल्यू नहीं होगी आप इसको तो सॉल्व नहीं कर सकते, लेकिन इसको तो सॉल्व कर सकते हो ना। तो ये कितना हो जाएगा आपका 1 टू पॉइंट का work done is equal to integration 1 to 2 F vector dot D R vector. ठीक है, ये क्या निकल के आ जाएगा आपका 1 से सेकंड पॉइंट में जाने के लिए कितना वर्क डन करना पड़ रहा है। ठीक है, और अगर वर्क डन आपके पास आ गया तो क्या आप पावर कैलकुलेट नहीं कर सकते हो? पावर क्या होता है, क्या कहते हैं किसी की पावर कि कितना काम उसने कर लिया कितने टाइम के अंदर, यही कहते हो ना कि कितना काम कर लिया कितने टाइम के अंदर, ये उस बंदे की क्षमता है, ये उस बंदे की पावर है। तो अगर वो उस बंदे की पावर है तो इसका मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, वर्क डन पर टाइम करना पड़ेगा, डब्ल्यू बाई टी। लेकिन अभी तो मैं डी डब्ल्यू निकाल रही हूँ उसको डिस्प्लेसमेंट करने के लिए, तो इसका मतलब स्मॉल वर्क डन कितना किया गया स्मॉल टाइम के अंदर, वही हमारी क्या हो जाएगी, पावर हो जाएगी। तो नेक्स्ट आप हेडिंग जो डालोगे इनकी बेटा, जो सीक्वेंस में चलवा रही थी उसी के अकॉर्डिंग डालना। ठीक है, नेक्स्ट इसके अंदर आएगी पावर। तो पावर आप क्या लिखोगे कि पावर क्या है कि कितना टा-, कितना काम किया गया कितने टाइम के अंदर। ठीक है, तो लिखो it is defined as the time rate of doing work. ठीक है, so power is equal to कितना काम किया गया कितने टाइम के अंदर। अब आपको तो पता ही है ये कितना काम किया गया आपका, एफ डॉट डी एस की डी आर किया गया था, अपॉन में क्या कर देंगे, डी टी कर देंगे, ठीक है, क्योंकि इसके नीचे तो डी टी का कोई फ़ायदा है नहीं, D R by D T आएगा, और D R by D T कुछ और नहीं, देखो change in displacement with respect to time हो रहा है, तो क्या बोलते हैं, डिस्टेंस का change with respect to time velocity, displacement का change with respect to time velocity, ठीक है, ये मैं डिस्प्लेसमेंट बोल रही हूँ यहाँ पे सारे में, ठीक है, क्योंकि ये आर वेक्टर भी तो लगा रही हूँ इसके साथ में, ठीक है, और वेक्टर तो आपका डिस्टेंस तो जो स्पीड वो करता है, स्पीड तो अपना वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, वो तो स्केलर है, और वेलोसिटी क्या होता है आपका वेक्टर क्वांटिटी होता है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट क्या करता है, डायरेक्शन का कॉन्सेप्ट भी लेके चलता है, सभी को पता है ना। डिस्प्लेसमेंट के अंदर देखो, अगर मैं यहाँ से घूम के इसी पॉइंट के ऊपर आ जाती हूँ तो आपने पढ़ा होगा डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे जीरो हो जाता है, लेकिन पूरा हम इसका डिस्टेंस कैलकुलेट कर सकते हैं, और पूरे सर्कल के अंदर, या फिर मैं यहाँ से जाके यहाँ जाके यहाँ जाके दोबारा इसी पॉइंट पे आ जाऊँ तो इसके अंदर भी क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाएगा, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट डायरेक्शन भी लेके चलता है। ये बंदा जितना यहाँ चला था उतना ही इसके अपोजिट डायरेक्शन में चला है, जितना यहाँ आने में लगाया उतना ही इसने यहाँ जाने में डिस्टेंस लगाया था। इसी वजह क्लोज्ड पाथ के अंदर हमेशा डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये कितना हो जाएगा, dot D R by D T, तो D R vector by D T यानी कि डिस्प्लेसमेंट का change with respect to time कितना होता है, वेलोसिटी होता है। That means power is equal to force dot velocity का, ठीक है, यानी कि डॉट प्रोडक्ट होता है आपका फोर्स एंड वेलोसिटी का। यहाँ पे आप क्या बोल सकते हो, उसको पावर बोल सकते हो, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आप यहाँ पे कॉन्सेप्ट डालोगे एनर्जी का। <clears throat> एनर्जी क्या होती है, कैपेसिटी ऑफ डूइंग वर्क, ठीक है, ये कितना हम काम कर सकते हैं वो हमारी कैपेसिटी होती है, वही उसी को ही हम क्या कहते हैं, अपनी एनर्जी बोलते हैं, ठीक है। ये दो टाइप की है आपकी, kinetic energy and potential energy. Kinetic energy तो work done in term of kinetic energy तो मैं निकलवाई चुकी हूँ, तो आप यहाँ पे कर लेना है इसको, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एनर्जी क्या हो जाएगा, it is nothing but capacity of doing work, ठीक है। इट इज़ ऑफ कितने टाइप की हो सकती है आपकी, वैसे तो वेरियस काइंड की हो सकती हैं, बहुत सारे टाइप है बेटा इसके, ठीक है। कौन कौन सी, जैसे आपकी कोई भी केमिकल एनर्जी हो गई, ठीक है, और काइनेटिक एनर्जी भी हो सकती है। वैसे तो ये मैकेनिकल में आ जाती है काइनेटिक और पोटेंशियल, आप अलग अलग मेंशन करना चाहते हो तो अलग अलग भी कर सकते हो, ठीक है। इलेक्ट्रिकल एनर्जी हो गई, इलेक्ट्रिकल एनर्जी हो गई, ठीक है। और कौन सी बोल सकते हो, यस मैग्नेटिक एनर्जी, ठीक है, तो हमारे पास बहुत सारे टाइप की क्या होती है, अपनी एनर्जीज होती हैं। ठीक है, उसके बाद मैंने आपको क्या करवाया था यहाँ पे, काइनेटिक एनर्जी के work done in kinetic terms के अंदर, काइनेटिक एनर्जी के टर्म्स में मैंने आपको फाइंड आउट करवाया था, जहाँ पे आपको याद हो मैंने टी टू माइनस में टी वन करवाया था कि भाई ये बड़ा है तो क्या हो जाएगा, लेस देन है तो क्या हो जाएगा। ठीक है, तो वहाँ पे ऐसे आप इसको कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिए, कंजर्वेटिव फोर्स। मैंने आपको बताया था कंजर्वेटिव फोर्स कौन से होते हैं, ये वो फोर्स होते हैं जिसके अंदर जब भी मैं वर्क डन करती हूँ किसी पार्टिकल को मूव करवाने में from one point to another, वो सिर्फ किस पे डिपेंड करता है, उसके इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है, उसके पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं करता है। यही मैंने आपको इसमें बताया था या और कुछ और बताया था? नहीं बताया ना कुछ और, यही बताया ना कि जब हम वर्क डन करते हैं कहीं एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट जाने में, तो हम सिर्फ इसका पाथ मतलब नहीं लेंगे, सिर्फ इसकी पोजीशन लेके चलेंगे कि ये कहाँ से कहाँ पहुँच गया, कौन सा पाथ ट्रेस कर रहा है, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, तो अगर नहीं है तो इसकी डेफिनेशन लिखो और इसके कॉरस्पॉन्डिंग क्या निकालना है हमें, वर्क डन देखना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि कंजर्वेटिव फोर्स उसके वर्क डन से डिफाइन हो रहा है। ठीक है, इसीलिए इसका वर्क डन देखना पड़ेगा। तो आप लिखिए if the work done by it in moving a particle from one point to another point depend only on its initial and final point, not on the path followed by particle, then this force is called conservative force. ठीक है, तो इस फोर्स को हम क्या कहते हैं, कंजर्वेटिव फोर्स कहते हैं। सपोज मैंने यहाँ से यहाँ तक, मैं क्या ले रही हूँ, ए से बी। ठीक है, मैंने एक पाथ ये ले लिया, एक पाथ ये ले लिया और एक ये हो गया, तो फर्स्ट पाथ ये हो गया, सेकंड पाथ ये हो गया, तो थर्ड पाथ ये हो गया। आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो if a particle move from A to B, ठीक है, then There are three alternative path, first, second, third, ठीक है। Then work done in these are same, why? Because these are the conservative forces, because these are the conservative forces and it only depend on the initial and final position, not on the path. So the path traced by these are same, ठीक है। यही सारी चीज़ें आपको लिखनी है। तो आप यहाँ पे लिखिए कि if the particle moves from A to B, moves from A to B <clears throat> and trace three paths, then work done from A to B is same in all paths. That is, work done from A to B is equal to A to B for the first आपका क्या हो जाएगा F dot D R vector, ठीक है, इज इक्वल टू आपका कौन से के लिए A to B F dot D R vector किसके लिए, सेकंड के लिए, is equal to integration F dot आपका कहाँ से ए से बी तक कितना हो जाएगा एफ डॉट डी आर किसके लिए, थर्ड के लिए। तो अगर ये तीनों सेम है तो अगर बेटा मैं इसको पूरा यही सर्कल मान लूँ तो अगर मैं यूँ कह दूँ कि क्लोज लूप में जा रहा है तो आप क्या कहोगे कि मैम पाथ इसका ना सेम है, यही कहोगे पाथ सेम है, ये एक डायरेक्शन में जा रहा है, ये इसके अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। तो अगर मैं हॉल के लिए यानी कि पूरा फुल सर्कल के लिए इसको कैलकुलेट करूँगी, फुल सर्कल के लिए कैलकुलेट करूँगी तो जितना इसने यहाँ ट्रेस किया उतना ही यहाँ ट्रेस किया, इसका मतलब ये दोनों तो कैंसिल आउट हो गए, तो जो टोटल वर्क डन है वो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। यही कहोगे ना, टोटल वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इसका मतलब इससे हमें क्या पता चलता है, इससे हमें ये पता चलता है कि जो वर्क डन है for the closed path is always equal to zero, ठीक है। For closed path F dot D S is equal to zero, ठीक है। क्लोज्ड पाथ के लिए ये हमारे पास क्या हो जाता है, ज़ीरो हो जाता है। अब हमने ये देखा था कि ये तो चलो ठीक है, लेकिन जब हम नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस के पास चलते हैं तो आपको पता है नॉन कंजर्वेटिव उसमें तो वो किस पे डिपेंड करता है, आपके पाथ के ऊपर डिपेंड करता है, आपके points initial and final position पे डिपेंड नहीं करता, ठीक है। तो अगर वो इनके ऊपर डिपेंड नहीं करता तो आप हमेशा ध्यान रखना कि जो एफ डॉट डी एस रहेगा आपके नॉन कंजर्वेटिव के अंदर वो हमेशा कैसा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। कैसा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। तो आपको यही चीज़ें लिखनी है इसके अंदर, नॉन conservative forces. Non conservative forces कौन से होते हैं? A force is said to be non-conservative if the work done by it on a particle that moves between two points is depends only on the path trace या followed by particle. ठीक है, और इसके लिए मैंने आपको बताया है हमेशा <clears throat> क्या होता है, इसके अंदर हमेशा close integral F dot D S या डी आर कोई भी बोल सकते हो बेटा आप, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट आप आर से भी बता सकते हो, एस से भी बता सकते हो, किसी से भी बता सकते हो, ठीक है। तो F dot D R is always greater than zero, ठीक है। अच्छा, कोई आपसे इसके एग्जाम्पल पूछे तो क्या दे के आओगे? आपके conservative and non conservative forces के अगर कोई एग्जाम्पल पूछे तो क्या दे के आओगे? तो मैं बता देती हूँ, यहाँ लिख लीजिए कंजर्वेटिव फोर्सेस, यहाँ लिख लीजिए नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस, ठीक है। कंजर्वेटिव फोर्सेस में आप एग्जाम्पल दे सकते हो कौन सा, जो आपका, अ, मतलब फिक्स सेंटर से उसमें जला जाता है, या तो सेंट्रल फोर्सेस बता दीजिए, ठीक है, सेंट्रल फोर्स, ठीक है, या फिर ग्रेविटेशनल फोर्स आप एग्जाम्पल बोल सकते हो, ठीक है, इलास्टिक फोर्सेस, अ, या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस, ये सारे आप किसमें बोल सकते हो, कंजर्वेटिव फोर्सेस में बोल सकते हो, ठीक है। आपने पढ़ा है ना, ट्वेल्थ के अंदर पढ़े हैं आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस, फर्स्ट यूनिट ही तो थी अपनी इलेक्ट्रोस्टैटिक की, तो उसमें आपने देखा नहीं कि जो हमारे पास कूलम्ब्स लॉ आता है उसके बाद हम लिखते हैं कि ये कैसे होते हैं, कंजर्वेटिव फोर्सेस होते हैं, लिखा था ना हमने, कंजर्वेटिव फोर्सेस होते हैं, ठीक है। तो ये अपनी कंजर्वेटिव फोर्सेस होते हैं। तो ऐसे ही यहाँ पे नॉन कंजर्वेटिव के लिए लिखिए फोर्स ऑफ फ्रिक्शन, ठीक है, electrostatic induction, next viscous force etcetera, ठीक है। यहाँ पे अपने conservative force and non conservative force complete होते हैं। अब हमें क्या करना है इसके अंदर आपका, जैसे मैंने का-, आपका work done in the kinetic energy calculate करवाया है, ऐसे ही आपको potential energy and work done in the potential energy find out करनी है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मेंशन करो नेक्स्ट टॉपिक, ये कंप्लीट हो जाएगा।
आज पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। आपको एक चीज़ याद हो तो हम देखो क्या करते हैं, मैं थोड़ा सा ओवरव्यू बता देती हूँ ताकि आप इसको बाद में ना इजीली कर पाओगे, ठीक है। आपको याद हो तो आप यहाँ पे जब लिखते थे, ठीक है, तो आप पोटेंशियल को ये नहीं लिखते थे D V by D R is equal to minus के ई उसमें लिखते थे, है ना। तो ई को क्या इसमें ई या एफ जो भी उसमें कर रहे हैं हम, तो ये कितना हो जाएगा माइनस के D V by D R इसमें कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो पोटेंशियल होता है एक्चुअली में आप उसको चेंज इन वर्क उसमें भी बता सकते हो, फोर्स उसमें कितना चेंज आ रहा है एक से दूसरे उसमें, ठीक है। तो अगर इस टाइप से हम इसको बताते हैं तो हम इसको integration F dot D S करके भी बता सकते हैं, लेकिन हम इस जो पोटेंशियल फोर्स पोटेंशियल एनर्जी लगती है, आपने देखा हो जब हमने करा था, तो वो अगेंस्ट किसी के लगाते हैं हम, ठीक है, कि जैसे एक यहाँ से इनफाइनाइट पे चले गए, इनफाइनाइट से इस पॉइंट पे आने में या इस पॉइंट से वहाँ जाने में, तो अगेंस्ट फोर्स लगाते हैं। इस वजह से यहाँ पे क्या आ जाता है, एक नेगेटिव साइन भी आ जाता है, ठीक है। यहाँ पे नेगेटिव तो आ गया ये वाला, और जब हम इसको अभी मैं करवाती हूँ या तो तभी आपको समझ में आ जाएगा ये, ठीक है। तो लिख लीजिए इसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी के लिए, potential energy of a particle is the energy possessed by it due to change its position, ठीक है। ये क्योंकि देखो जब वो कोई हाइट ले लेता है, अपनी पोजीशन चेंज कर लेता है, तभी हम इसको क्या बोलते हैं, अपनी पोटेंशियल एनर्जी बोलते हैं। और अगर कोई भी मोशन की वजह से बताता है तो हम क्या बताते हैं उसके अंदर उसकी आ, क्या काइनेटिक एनर्जी बताते हैं, ठीक है। तो ड्यू टू इट्स पोजीशन बोल लो कि पोजीशन की वजह से जो भी अपना आ रहा है उसको हम ये बोलते हैं, ठीक है। तो अगर हम इसके अंदर क्या जा रहे हैं, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के ऊपर जा रहे हैं, ठीक है, तो पोटेंशियल एनर्जी का एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, in going from one to another point potential energy can be expressed as, कैसे एक्सप्रेस करोगे, dV आएगा इंटीग्रेशन वन टू टू, तो मैं खाली v लिख सकती हूँ। इंटीग्रेशन आपका यहाँ पे कितना हो जाएगा, क्योंकि अब देखो आप कहाँ हो, फाइनल से इनिशियल उस पे आते हो, ठीक है, यानी कि देखो वन टू अनदर, तो हम क्या कहते हैं इनफाइनाइट से इस पॉइंट के ऊपर आते हैं। तो यानी कि ये सपोज मेरा आर वन पॉइंट है, ये मेरा are two point है, आप तो यहाँ से यहाँ पे आ रहे थे, तो यानी कि आप are to पे से आर वन पे जा रहे हो, इतना आपने क्या कर दिया वहाँ पे काम किया है, यही कहते हो ना कि इतना हमने काम कर दिया, लेकिन हम किसके फॉर्म में बताते हैं, आर वन से are to के में, तो ये अपोजिट फोर्स हो गया, यानी कि अगेंस्ट वर्क डन करना पड़ गया, समझ रहे हो। Against work done potential energy का नहीं पता आपको, ऐसे नहीं निकालते potential energy, del V is equal to आपका कितना वर्क डन के कॉरस्पॉन्डिंग बता दो, ए पॉइंट से दूसरे पॉइंट में कहाँ तक जा रहे हैं, ऐसे वाला किया था, याद आया फॉर्मूला कुछ आ गया होगा, है ना। तो और आपका सिंपल पोटेंशियल कैसे बताते हैं, वर्क डन बाय चार्ज की फॉर्म में बताते हैं, पता है डेल we वहाँ से इसमें भी और यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में ऐसे भी बताते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो work done from R two से इनफाइनाइट से किसी पोजीशन पे लेके आ रही है, लेकिन ये अगेंस्ट वर्क किया जा रहा है, तो मैं वन से टू के उसमें बताऊंगी तो ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव साइन। आपको पता होगा इन, जो पोजीशन ये होते हैं आपके इंटीग्रेशन के पॉइंट इनिशियल एंड फाइनल, जब इनको एक्सचेंज किया जाता है तो आगे नेगेटिव साइन आता है। ये कितना हो जाएगा, आर वन से R two F dot D S, ठीक है। तो यहाँ पे हम कहाँ पे पहुँच गए, इनिशियल से फाइनल के उसमें। अब मैंने ये मान लिया कि जो वी है यानी पोटेंशियल है, वो मैंने यहाँ देखो आर वन से are to के उसमें ले रखा है, इसका मतलब तो क्या हुआ कि आर पोजीशन यानी कि स्पेस के कोऑर्डिनेट ले रखे हैं, और स्पेस के कोऑर्डिनेट जो होते हैं बेटा वो क्या होता है, एक्स आई प्लस में वाई जे प्लस में जेड के, यानी कि तीनों के तीनों आते हैं उसमें एक्स वाई जेड। इसका मतलब जो वी मैंने पोटेंशियल लिया है वो मेरा तीनों का फंक्शन है, यही मतलब हुआ ना, वी मेरा कितने का हो गया आपका, तीनों का फंक्शन हो गया है, ठीक है। अब ये कहता है कि अगर वी मेरा तीनों का फंक्शन है तो आप उसको उसी में असाइन कर दीजिए, ठीक है। तो let V is a function of coordinates x y z of a point in space, so V is equal to V x y z, ठीक है। तो अगर ये ऐसा है तो बेटा हम इसको पार्शियल डेरिवेटिव भी कर सकते हैं, ठीक है। कैसे करेंगे, ये इसका फंक्शन है तो curly v by curly x d x, curly v by curly y d y, curly v by curly z d z, इसको क्या बोलते हैं, टेलर थ्योरम बोलते हैं, ठीक है। तो टेलर थ्योरम से हमने क्या कर दिया, इसको एक्सपेंड कर दिया है। तो using Taylor's theorem, the change in V can be Written as dv is equal to curly v by curly x into dx plus में सीधा ऐसे ही लगा लो, ठीक है? Curly v by curly y into d y plus में curly v by curly z into में डी जेड ठीक है, हम क्या कर सकते हैं इसके अंदर? अब ये तो मेरे डी वी के लिए था, लेकिन आपको याद हो कि हमारा एक्चुअल जो ये है वो तो एफ डॉट डी एस के उसमें है, ठीक है? तो हम इसी के लिए हमें इसको करना पड़ेगा। तो अब एफ क्या उसमें हम पोटेंशियल की फॉर्म में उसको बता सकते हैं, ठीक है? तो डी वी की वैल्यू कितनी हो गई है आपकी यहाँ से, जो या फिर कह सकते हो कि देखो जो ये आपके पास आया है ये वाला, ठीक है, इसका मतलब क्या है, इसके साथ इसके साथ इसके साथ इसके पोजीशन बना दूं, आई एक्स वाई जेड यानी कि D X D Y D Z इनके साथ बना देती हूँ, तो डॉट प्रोडक्ट करके इसको ओपन कर दूंगी, ठीक है। तो इसको ओपन कर देंगे। देखो कैसे, अपने पास क्या था, D V is equal to यहाँ क्या था देखो, curly V by curly X into में डी एक्स था, ठीक है। यहाँ पे क्या था, curly V by curly Y into में डी वाई था, और एक था आपका curly Z by curly V by curly Z into में डी जेड था। अगर मैं इसके साथ आई जे के कर दूं और इसके साथ भी आई जे के कर दूं और इन सब का डॉट प्रोडक्ट कर दूं, तो आपको पता है इसका इसका डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो दिस मल्टीप्लाई बाय दिस ही होएगा। इसका मतलब इस चीज़ को हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे डी वी को, डी वी को हम लिख सकते हैं curly V by curly X I cap plus में curly V by curly Y J cap plus में curly V by curly Z K cap into dot product कर देते हैं किसके साथ, इनके साथ, ठीक है। तो यहाँ कितना हो जाएगा, D X I cap D Y J cap plus D Z K cap, ठीक है। इनका डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो वही आ जाएगा। लेकिन अब यहाँ पे देखो एक चीज़ क्या बन गई है, वी तो सब में कॉमन है, इसका मतलब curly by curly X I cap curly by curly Y J cap, ठीक है, प्लस में curly by curly Z K cap, और यहाँ पे हमने वी बाहर लगा दिया, और ये D X D Y D Z ये कुछ और नहीं हमारे पोजीशन वेक्टर ही तो था। आर को आप एक्स आई प्लस में एक्स आई कैप प्लस में वाई जे कैप प्लस में जेड के कैप लिख सकते हो। तो डी आर को आप कैसे लिख सकते हो, D X I cap plus में D Y J cap plus में डी जेड के कैप। तो इसका मतलब ये और कुछ नहीं है बल्कि हमारे पास क्या है, डी आर वेक्टर ही है, ये वाला, ये यही है, ठीक है। तो अब ये कहता है कि इसको क्या बोलते हैं हम, ऑपरेटर लैप्लेशियन ऑपरेटर बोलते हैं, ठीक है। तो इसको हम डेल बोल देंगे, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना, ये इसको बोला जाता है डेल, ठीक है। तो डेल स्क्वायर उसमें लैप्लेशियन उसमें आता है, ये डेल है खाली, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, डेल उसमें आ गया। अभी कहता है अगर ये डेल है तो इसका मतलब हम डी वी को रिप्रेजेंट कर सकते हैं कैसे, Del V dot D R vector. अब आपने ऊपर ये बताया था कि जो डी वी है आपका वो किसके उससे आपका आ सकता है, जो आप इंटीग्रेशन कर रहे थे ना वन से टू के उसमें जब आपने वी बताया था, ये आपने वन से टू यानी कि आर वन से आर टू जब किया था तो माइनस के पोजीशन वेक्टर के साथ किया था ये वाला, ठीक है, और ये कितना F dot D R vector के इक्वल आ गया था, आ गया था ना। तो इसका मतलब ये चीज़ भी तो मेरी इसी के इक्वल होगी अगर ये मेरी ये है तो। भाई डी वी तो डी वी सेम है, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट, इसका मतलब तो ये भी सेम है, यही कहना चाह रहा है, इसका मतलब ये भी सेम है। अगर मैं इसको कंपेयर करूं, इसका मतलब ये चीज़ क्वांटिटी मेरी इसके इक्वल होगी और ये माइनस एफ के साथ है, इसका मतलब माइनस एफ मेरा किसके इक्वल हो गया, डेल वी के इक्वल हो गया, ठीक है। इसका मतलब एफ किसके इक्वल हो गया, माइनस के डेल वी, जिसको हम कह सकते हैं कि F is equal to minus of gradient of V. समझ में आ गया? इसको हम क्या बोलते सकते हैं, minus of gradient of V बोल सकते हैं। क्लियर है? ठीक है। अब ये कहता है कि चलो ठीक है, आ, ये क्या माइनस साइन क्या रिप्रेजेंट करता है, जैसे आपने वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए बताया था माइनस के D V by D R, तो आप कहते हो जैसे जैसे डिस्टेंस उसमें लेके चलते हैं पोटेंशियल की, उसमें हमारी एनर्जी की वैल्यू क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, ठीक है, यही बोलते रहते हो ना, ठीक है। तो यहाँ पे भी यही उसमें है। नेक्स्ट उसमें करिए work done in terms of potential energy for a conservative force. तो और कुछ नहीं, कंजर्वेटिव फोर्स के लिए पोटेंशियल एनर्जी करनी है, वन से two F dot D S D R vector कर दो, ठीक है, और जस्ट क्या कर दो, इसका इंटीग्रेशन उसमें कर देंगे, ठीक है। इंटीग्रेशन अगर करूँगी तो मेरे को पता है कि जब ये वन से टू में जाएगा तो एफ और कुछ नहीं बल्कि ग्रेडियंट ऑफ वी ही होता है, ठीक है। यहाँ पे डी आर वेक्टर हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ से जब आप इसको सॉल्व करोगे तो और कुछ नहीं, ये आपका आ जाएगा माइनस के one two two D V के इक्वल आ जाएगा, जैसे ये मैंने इसके इक्वल बताया था, तो आपका ये इसके इक्वल है और ये इसके इक्वल है, ठीक है, पीछे भी बता चुकी, देखो ये इसके इक्वल आ गया, ठीक है, इसका मतलब ये माइनस के डीवी के इक्वल आ गया है आपका, ठीक है, माइनस के डीवी के इक्वल आया है, तो इसका मतलब माइनस के वी टू माइनस में वी वन आपके पास आ जाएगा, जिसको सॉल्व करोगे तो V one minus V two, तो यहाँ से अपना ये आंसर निकल जाएगा। इतना कॉम्प्लिकेटेड करने की बजाय जस्ट वर्क डन को इसकी फॉर्म में लिखते हैं, फोर्स को हम इसकी फॉर्म में डीवी की फॉर्म में लिख सकते हैं। मैंने लास्ट आपको लिखवाया था ये वाला क्वांटिटी कि d V is equal to, यानी कि v is equal to ये किसके इक्वल हो जाता है, integration F dot D R, कहाँ से आर टू पे से आर वन जाते हैं, लेकिन जब हम आर वन से आर टू जाएंगे तो माइनस साइन आगे आ जाएगा, जिस मैंने वही यहाँ पे किया है, ठीक है। तो जब मैंने ये इसके अंदर कर दिया तो ये मेरा किसके इक्वल है, इसके इक्वल, इसको मैं सीधा इंटीग्रेट करके ऐसे कर सकती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास ये कॉन्सेप्ट पूरा कंप्लीट होता है। अब आपके दो रह गए हैं इसके अंदर, सेंट्रल फोर्स और टॉर्क, वो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर करेंगे, ठीक है। Thank you for watching this video and keep sharing with your friends. Thank you.